आज है हमारी बिटिया रानी का जन्मदिन तो मैं बनाने जा रही हूँ उसकी पसंद का सारा खाना। ये खीर बनाई हुई है, खीर सभी को पसंद आती है। वैसे तो मेरा खाना बहुत जल्दी बन चुका है, सब कुछ रेडी हो चुका है। बूंदी का रायता है, पूरियों के साथ में बूंदी का रायता बहुत ही टेस्टी लगता है। जब फ्रेश दही में हम बूंदी डाल कर रायता बनाते हैं तो बस मज़ा ही आ जाता है। ये बनाई है उसकी पसंद की भिंडी की सब्ज़ी, जो आजकल बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है। आजकल के छोटे बड़े सभी लोगों को भिंडी बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। यहाँ मेरा आटा भी लगकर रेडी हो गया है, बस अभी पूरियाँ तलना बाकी है। एक सब्ज़ी हमारी रेडी हो रही है कुकर में, बाकी सब कुछ तैयार है। सिर्फ पूरियों का ही इंतज़ार हो रहा है। तब तक मैं कुछ लोइयाँ बनाकर पूरियाँ बेल के रख लेती हूँ। मेरी कढ़ाई भी गर्म होने लगी है, उसमें डाल देते हैं घी, क्योंकि हम लोग रिफाइंड यूज़ नहीं करते, देसी घी में ही पूड़ियाँ बनाते हैं। और ये घी भी हमारा गर्म हो चुका है, पूड़ियाँ भी बिल्कुल बेल के रख ली गई हैं। कढ़ाई काफ़ी गर्म है। पहली पूड़ी गौ माता के लिए बन रही है। देसी घी की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। देसी घी की पूरियों की बात ही अलग होती है। और अभी ये पूरियाँ भगवान के भोग के लिए तैयार हो रही हैं। भगवान जी की थाली मैंने लगा दी है, बस कुछ पूरियाँ निकाल कर उनका भोग लगाती हूँ, फिर सबको खाने के लिए दूँगी, क्योंकि बच्चे अभी भूखे हैं और बिटिया रानी का जन्मदिन है, तो क्योंकि पूजा में थोड़ा सा लेट हो गया था। हम लोग केक वगैरह नहीं काटते हैं, सिर्फ भगवान का भोग लगाते हैं। हवन वगैरह करना होता है तो वो करते हैं, सात्विक खाना बनाते हैं और इसी तरह मनाते हैं अपने बच्चों का जन्मदिन। गौ माता की पूरी है, इसको अलग रख देती हूँ, नहीं तो कहीं मिक्स ना हो जाए अन्य खाने में। ये भगवान की थाली हमारी रेडी है और ये मंदिर में पहुँच चुकी है। भगवान का भोग लगाते समय हमेशा घंटी ज़रूर बजानी चाहिए, ये एक प्रोसेस होता है भोग लगाने का। और ये भोग का जो भोजन है, ये थाली है, अब ये अमृत यानी प्रसाद हो जाता है, इसको घर के मेंबरों को मिलके खाना चाहिए। पहला निवाला भगवान के बाद खिलाया है उसके पापा ने मेरी बेटी को, और ये सारे लोग भगवान का भोजन यानी भोग है उसको खा रहे हैं, भोग को ग्रहण कर रहे हैं, प्रसाद स्वरूप भोग है। और इस तरह मनाते हैं हम अपने बच्चों का जन्मदिन।